नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम वक्त के ऊपर बात करेंगे, कितना टाइम लगता है hydroponic fodder उगाने के लिए, और अगर हम कंपेयर करेंगे खेत में उगाने के लिए तो उसका एक जस्ट एक अंदाज़ निकालेंगे कि आपको टाइम के साथ कैसा डील करना पड़ेगा। अगर आप इसके साथ डील करेंगे, उसके साथ डील करेंगे, क्या फ़ायदा है हमारा इसके ऊपर स्विच करने का। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो सिस्टम है, अगर हम 100 केजी का प्लांट पकड़ेंगे, उसको जब आप सेटअप लगाएंगे तो अगले 8-9 दिन के बाद, अगर रोज़ का उसमें एक बैचेज रहते, अगर आप 100 केजी का यूनिट बोलेंगे तो 100 स्क्वायर फीट में आपके कम से कम 7 से 8 बैच लगाए जाते हैं, जिसको मैं आगे जाके डिटेल में बताऊंगा। पर जस्ट एक आपको मैं बताता हूँ कितना टाइम लगता है। एक बार आपने बैच लगाया तो उसका 7वें 8वें दिन आपके पास वो पूरा प्रोड्यूस प्रोडक्शन निकल जाता है, ठीक है। और अगर आप कंसिस्टेंट बैच लगाएंगे 8 दिन के, तो जो मंडे का बैच लगाया अगले मंडे को निकलेगा, ट्यूसडे को जो लगाया अगले ट्यूसडे को लगेगा। तो ये बात ऐसी है कि जैसा आप रोज़ का लोडिंग रखेंगे तो रोज़ का आपको निकलेगा। इसका मतलब ये है कि इसमें आपको टाइम ही नहीं लगता है और ओवरऑल साइकिल उगाने के लिए आपको 8 से 10 दिन लगता है। कभी-कभी जो मेज़ है, मक्के को आपको स्प्राउटिंग करने के लिए 2 से 3 चला जाता है, और अगर आप बार्ली के बारे में बात करेंगे, जौ के बारे में, तो वो एक दिन में हो जाता है। तो ये डिपेंड आप कौन सा सीड यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप बार्ली यूज़ करेंगे तो आपका 6-7 दिन में ही प्रोडक्शन आता है, और अगर आप मक्के का करेंगे तो आपको 8 से 10 दिन लग सकते हैं। तो अगर आप इसका बैचेस बनाएंगे, 8 या 9 बैच बनाएंगे, सिस्टमेटिक कंसिस्टेंट लगाएंगे, तो आपको रोज़ का प्रोडक्शन निकलेगा, आपको सोचना ही नहीं है। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि जब आप बोलते हैं प्रोडक्शन निकलेगा 100 स्क्वायर फीट में, तो वो बोलते हैं कि हफ्ते में निकलेगा कि नहीं, हफ्ते में नहीं निकलेगा, रोज़ का आपको 100 केजी निकलेगा 100 स्क्वायर फीट के यूनिट में से, क्योंकि हम उसमें 8 बैचेस लगा देते हैं सिस्टमेटिकली, स्टेप बाय स्टेप। तो वो जैसा उसका 7 या 8 दिन कंप्लीट हो जाएगा, आपको वो बैच तैयार हो जाएगा 8 दिन का। तो एक ओवरऑल मैंने आपको बताया कि hydroponic का जो सीड टू फीड है वो कम से कम 8 या 10 दिन है। और अगर हम कंपेयर करेंगे जो खेत में उगाते हैं हम लोग, आपको मालूम है कि कभी-कभी अगर आप बरसीम लेंगे या घास लेंगे तो उसको उगाने के लिए आपको 25 से 30 दिन लगते हैं, पर बाकी के जो क्रॉप्स है उसको आपको कभी-कभी 15 दिन, 20 दिन, 2 महीना तीन महीना भी लगता है। कोई लोग जो मक्कई लगाते हैं खेत में उसको तो तीन महीना, क्योंकि ये जो लेफ्ट ओवर रहता है, बचा हुआ रहता है, वो हम गाय बकरी को खिलाते हैं, ठीक है। तो अगर साइलेज भी किसी को बनाना है, उदाहरण साइलेज भी बनाना है किसी को, तो भी उसको कम से कम दो तीन महीना तो चला ही जाता है ना, खेत में उसको रुकना पड़ता है। उसके बाद फिर वो उसको काटेगा, उसका बैचेस बनाएगा, फिर उसको एक बना के उसको बैग में भर के उसको साइड में रख देगा, तो उसको भी टाइम लगता है। कोई भी चीज़ विदाउट टाइम नहीं हो सकती। ये एक चीज़ जो है ना, क्योंकि देखिए ये स्प्राउट fodder है और बात ऐसी है कि इतना कम टाइम में ये क्यों उगता है, इसका कारण ये है कि जब हम पानी में उगाते हैं तो इसको स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं है। इसको लिटरली ये पानी के मॉइस्टनेस में रहता है, ओके, और इसको जो मिनरल्स लगता है वो हल्का फुल्का हम उसको सप्लाई करते हैं थ्रू न्यूट्रंट्स हम बोलते हैं उसको, वो हम वाटर के थ्रू उसको सर्कुलेट करते हैं, तो उसको बिल्कुल स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं है। और हम इसको माइक्रोग्रीन स्टेज बोलते हैं, छः सात दिन में उसको निकाल के खिलाते, तो लिटरली इनिशियली जो रहता है उसका जो ग्रोथ पीरियड बहुत फास्ट रहता है, तो हमें रुकने की ज़रूरत नहीं है, हमें पंद्रह बीस दिन रुकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर सात आठ दिन का बैच है, तो आप एक इमेजिन करिए कि ये आपको रुकना ही नहीं है। आपने सोच लिया कि आपको hydroponic fodder पे स्विच होना है, आपने सेटअप लगाया, उस सेटअप लगाने में कभी-कभी दस पंद्रह दिन निकल जाता है, जैसा आपके पास मटेरियल अवेलेबल होता है। एक बार आपने बैच लगाया, सीड्स का अरेंजमेंट किया, सीड का अरेंजमेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, सही तरीके से अरेंज करना पड़ता है। सीड्स का अरेंज किया, आपने रोज़ का सौ के जी या पंद्रह के जी, पचास के जी जो आपने प्लान किया रोज़ का आपको भिगाना है, वो एक सिस्टम चालू किया, तो आपको आठवें दिन के बाद रोज़ आपको उतना प्रोडक्शन निकलेगा, चार सौ किलो, पाँच सौ किलो। और ऑन द अदर साइड आप जब खेत में उगाने के लिए जाते हैं तो आपको डेढ़ दो महीना, तीन महीना रुकना पड़ता है। तो टाइम के बारे में अगर आप सोचेंगे, अगर किसी को इंस्टेंट प्रोजेक्ट चालू करना है तो आपको रुकने की ज़रूरत नहीं है, आप कम टाइम में प्रोडक्शन निकाल सकते हैं। कभी-कभी बहुत बड़े चैलेंजेस आ जाते हैं, ऑप्शन नहीं रहता है, तो ये एक ऐसा ऑप्शन है कि आपके पास टाइम भी कम है और अगर आपने ये टेक्नोलॉजी समझ लिया तो आप ये टेक्नोलॉजी समझ के प्रोडक्शन चालू करेंगे, with in eight to ten days आप रोज़ का रोज़ फ्रेश ग्रीन fodder निकाल सकते आपके जगह पे, ठीक है, आपके जगह पे आप निकाल सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं रहेगी आपको, ठीक है। तो एक टाइम का कॉन्सेप्ट आपको मैंने समझाया है, होप ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Thanks for watching this video.